दोस्तों कुश्चन टूमबर फाइब तो बला इंट्रेस्टिंग है कह रहे हैं कि एक आपके पास तो आप जानगे तो इसका एक इमेफ होगा एक इंटरनल रिश्टेंस होगा सुपर कंडेक्टर तो है नहीं कि सुपर कंडेक्टर ही ऐसे मेटीरियल होते है जिसका रिश्ट चैए और ट्रमिनल वोल्टेज मालूम है तो इसका मतलब है कि करेंटंडी मालूम हो सकती है तो कहले लगे जब ट्रमिनल वोल्टेज 1.8 वोल्ट का है 1.8 वोल्ट का है एक लागे आपने मृतिमेटर से वोल्ट่न आ पाक तो 1.8 वोल्ट के था है याथkem कि obesity करेंगे याप सूर्ट शूर्ट हाल जो करेंट थी वह पाइंट-फाइब एंपियर नहीं ती यारी पाइंट-फाइब एंपियर की करेंट सर्किट में बाहरी थी. इस दूबारा कह रहे हैं कि दूसरी कंडिशन में अब रिसने बदला होगा नो नेक्स तो अब ही हुआ होगा एम एफ सेल तो यही है यानि एम एफ और आर सिमिलर है कह लगा है ऐसे सूर्थ हाल में जो टर्मिनल वोल्टेज है अबी वो 1.6 वोल्ट का है यानि दूसरे केस में लेकिन जो करेंट है जो करेंट है वो एक एमप्यर की वोगड़ है करेंट सरकिट में एक एमप्यर की फ्लो करने लेकिए ठीक दिख रहा है तो भाई सब दो कंडिशन दिये इन्होंने कह लगे जब वोल्टेश टर्मिनल वोल्टेज 1.48 का था तब करेंट आधा एमप्यर यानि 0.5 एमप्यर की थी और जब वोल्टेज आपका है जिवाब में डाल दिया है जब आएगा तो बताएंगे सवाल आएगा एक ही आएगा ज्याद नहीं आएगा जब इमप से निकल ला है अभी सारा माल क्या हो रहा है यह जो है आपकी डिस्चार्ज हो रहा है यानि यह सब्सक्राइब अपनी बैटरी को चार्ज करते तब क्या होता है वक्ताने पर बताएंगे है तो वाई ता पहली कंडिशन लगाईए पहली में आपने का इम में फिक्ता था सब्सक्राइब वोल्टेज बैटरी एक है तो ए था करेंट ऐसे सूर्थ हाल में 0.5 थी बैटरी वही थी एक्स्टरनल एस्टेंश बदला होगा और करेंट थी अब दो अन्नो ने दो एक्वेशन मिले काम बने है का करेंगा मां घंटा ही थी तो आर्ट निकली आएगा माइनस माइनस और यह प्लस तो यह हो गया आपका 0.2 और यह एक है 0.5 आर बत किया लीजिया था प्रेक की जा गई दो बटे पांच यानी पॉइंट लगाया गीरो बड़ाया चाल यानी इंटर्नल रेजिस्टेंस वह आपना आगे है दोस्त जब यह आगे है तो यह भी आजाएगा आपको क्या किसी एक्वेशन में रखती है इस वाले में रखती है 1.6 वे रखती है 1.4 तो यह इदर है इसको इदर ले आए तो यह जोड जाएगा एट से गोडा करेंगे 0.4 हो जाएगा जब जोडेंगे तो 0.2 गोल्ट हो जाएगा छे चार दस अमे राइट यस एप्सलूटली राइट